Credit card credit card आज की डेट में बहुत ही कॉमन वर्ड हो गया है because बहुत सारे लोग क्रेडिट कार्ड का यूज़ करने लग गए हैं। लेकिन क्रेडिट का जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत नया नहीं है, बहुत टाइम से लोग क्रेडिट का ऑप्शन चूज़ करते आ रहे हैं। लेकिन क्रेडिट इंपॉर्टेंट तब हो जाता है जब हमारी कैपिटल जो है, हमारी जो पूंजी है, वो कुछ इन्वेस्टमेंट्स को सपोर्ट नहीं कर पाती। और क्रेडिट कार्ड ने ये प्रॉब्लम सॉल्व किया है और बहुत अच्छे से सॉल्व किया है। सो बेसिकली क्रेडिट कार्ड काम क्या करती है, अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट खरीदना है और आपके पास अभी पैसे नहीं है तो आप क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके वो प्रोडक्ट खरीद सकते हो और बाद में क्रेडिट कार्ड को पैसे दे सकते हो। इसको एक शॉर्ट टर्म लोन भी बोला जाता है। लेकिन जब भी आप क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके कोई प्रोडक्ट खरीदते हो, इसका डायरेक्टली मीन्स ये होता है कि आप क्रेडिट कार्ड की कंपनी के पैसे यूज़ कर रहे हो जो आपको बाद में उनको वापस लौटाने होते हैं। लेकिन क्या हो जब आप क्रेडिट कार्ड की कंपनी के पैसे उनको वापस लौटाओ, उसके बदले में भी आपको पैसे मिले या कुछ रिवॉर्ड्स मिले। So on this note, hello friends, welcome to the another episode of startup series. I am Nitish Mishra and आज की इस वीडियो में जिस स्टार्टअप के ऊपर हम डिस्कशन करने वाले हैं उसका नाम है CRED. सो CRED एक बैंगलोर बेस्ड स्टार्टअप है और बेसिकली CRED काम क्या करती है, जो क्रेडिट कार्ड के यूजर्स हैं उनको क्रेडिट कार्ड बिल पे करने के लिए ये प्लेटफॉर्म देती है और हर एक बिल पे करने पे या कोई भी ट्रांजैक्शन करने पे यूजर्स को कुछ ना कुछ रिवॉर्ड्स, कुछ ना कुछ कैशबैक्स मिलते हैं। And CRED house rent payment facility भी देती है एंड इसके अलावा CRED ऐप पे जितने भी short term credit lines benefit है वो भी अपने यूजर्स को देती है। और CRED के जो फाउंडर है वो है मिस्टर kunal shah और उन्होंने इस कंपनी को 2018 में लॉन्च किया। kunal shah का जो गोल था वो बहुत ही सिंपल था, वो लाइफ को थोड़ा सा बेटर एंड सिस्टमेटिक बनाना चाहते थे। एंड CRED की सबसे अच्छी बात यह है कि अभी तक जितने भी स्टार्टअप्स हुए हैं उनके को फाउंडर्स ने या फाउंडर्स ने अपने सारे कस्टमर्स के ऊपर फोकस किया है, लेकिन CRED ने यहाँ पे थोड़ी सी स्मार्टनेस दिखाई है और वो स्मार्टनेस बहुत हेल्पफुल भी है। फॉर एग्जाम्पल, वो लोग जो अपने क्रेडिट कार्ड का बिल टाइम पे पे नहीं करते हैं उनको क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। उनको लेट फी चार्ज लगता है, उनको हेफ्टी इंटरेस्ट चार्जेस लगते हैं। लेकिन वो लोग जो अपने क्रेडिट कार्ड का बिल टाइम पे पे करते हैं उनको क्या मिलता है? कुछ भी नहीं। सो CRED ने उन रिस्पॉन्सिबल लोगों पे ज्यादा फोकस किया है जो अपने क्रेडिट कार्ड का बिल टाइम पे पे करते हैं, ताकि उनको कुछ रिवॉर्ड्स मिले, उनको कुछ कैशबैक्स मिले और उनको देख के और लोग अपने क्रेडिट कार्ड का बिल टाइम पे पे करना स्टार्ट कर दें। सो ये तो रही CRED की इंट्रोडक्शन। अब बात करते हैं CRED के बिजनेस मॉडल के बारे में। सो CRED का जो बिजनेस मॉडल है वो फोर पार्ट्स में डिवाइड है। फर्स्ट है CRED कस्टमर्स, फिर है CRED ऐप, फिर है businesses that provide offers on the app, उसके बाद है CRED मिंट। सो फर्स्ट है CRED कस्टमर्स। सो वो लोग जो अपने क्रेडिट कार्ड का बिल किसी पेमेंट ऐप के थ्रू या किसी बैंक के थ्रू पे करते हैं उनको उसके बदले में क्या मिलता है? कुछ भी नहीं। लेकिन वही लोग ये सेम प्रोसेस CRED ऐप के थ्रू करते हैं तो उनको बहुत सारे रिवॉर्ड्स, बहुत सारे कैशबैक्स मिलते हैं। और ये CRED की एक बहुत बड़ी स्ट्रेटेजी है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। नेक्स्ट है CRED ऐप। तो जैसे ही आप CRED ऐप पे साइन अप करोगे आपको सारे ऑफर्स क्लियरली दिखने लग जाएंगे कि आप इतना पे करोगे तो आपको इतने कॉइन्स मिलेंगे, इतना रिवॉर्ड मिलेगा। सो इसका मतलब ये हुआ कि CRED ऐप का जो यूजर इंटरफेस है और यूजर एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छा है, जिसकी वजह से जो उनके यूजर्स हैं वो बहुत जल्दी अट्रैक्ट होते हैं। ऑलराइट, नेक्स्ट है businesses that provide offers on the app. So CRED जो है बहुत सारे बिजनेस के साथ कोलैबोरेशन करता है, बहुत सारे ब्रांड्स के साथ कोलैबोरेशन करता है और वो ब्रांड्स और वो बिजनेसेस CRED ऐप के ऊपर ऑफर्स प्रोवाइड करते हैं। लेकिन इसके बदले में उन बिजनेस को या उस कंपनी को या ब्रांड्स को क्या मिलता है, वो ऐसा क्यों करते हैं, उसका क्या रीजन है? सो बेसिकली CRED का जो यूजर बेस है वो बहुत ही वाइड रेंज में है। It means CRED को हर एक कैटेगरी के लोग यूज करते हैं और वहां पे उन बिजनेसेस को एक स्ट्रॉन्ग विजिबिलिटी मिलती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप जॉब ढूंढ रहे हो और ऐसी कोई कंपनी है जो अपने ऐप या वेबसाइट के थ्रू जॉब प्रोवाइड करवाती है और वो CRED के साथ कोलैबोरेट है, सो जब भी आप कोई बिल पे करने जाओगे CRED ऐप के ऊपर, वहां पे वो कंपनीज आपको दिखेंगी जिसपे क्लिक करके आप जॉब ले सकते हो। सो बेसिकली उन कंपनीज को अपने यूजर्स मिल गए और CRED को ऐसे लोग मिल गए जो CRED ऐप के ऊपर ऑफर्स प्रोवाइड करवाएंगे, जिससे CRED का यूजर बेस बढ़ेगा। नेक्स्ट है CRED मिंट। इस फीचर को CRED ने 20 अगस्त 2021 को ही लॉन्च किया। सो बेसिकली CRED मिंट काम क्या करती है, CRED के जितने भी ट्रस्ट वर्दी मेंबर्स हैं या वो लोग जिनका क्रेडिट स्कोर बहुत अच्छा है, लाइक जिनका क्रेडिट स्कोर 750 या उससे ज्यादा है, वो लोग अपना बेकार पैसा किसी को उधार दे सकते हैं एंड इसके अलावा वो उस पैसे को कभी भी निकाल सकते हैं इंटरेस्ट के साथ, जिस भी टाइम पीरियड के लिए उन्होंने वो पैसा वहां पे रखा हुआ है। ऑलराइट, सो ये तो रही CRED के बिजनेस मॉडल की बात। अब बात करते हैं CRED की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के बारे में। CRED के मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के बारे में ये बताया जाता है कि ये one of the most smartest and effective marketing strategy है, जिसमें सबसे पहला फैक्टर है 100% कैशबैक्स एंड रिवॉर्ड्स। और ये CRED की एक बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी है। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। सपोज मैंने आपसे हंड्रेड रुपीज लिए वन मंथ के लिए और नेक्स्ट मंथ वो हंड्रेड रुपीज मुझे आपको वापस देने हैं। तो एक सिंपल वे तो ये है कि मैं डायरेक्टली आपको वो हंड्रेड रुपीज दे दूं, लेकिन क्या हो अगर कोई ऐप हो जिसके थ्रू मैं अगर आपको हंड्रेड रुपीज दूं तो मुझे टेन रुपीज का कैशबैक मिले। तो अब क्या होगा कि मैं लाइफ में जब भी आपसे हंड्रेड रुपीज लूंगा, मैं हमेशा आपको उस ऐप के थ्रू हंड्रेड रुपीज दूंगा, because वहां पे मुझे टेन रुपीज का कैशबैक मिल रहा है और ये मेरी लाइफ का अब एक पार्ट बन गया है जब तक कि मुझे वो टेन रुपीज का कैशबैक मिलता है। तो ये सेम स्ट्रेटजी CRED की है। कोई अगर किसी पेमेंट ऐप के थ्रू या किसी बैंक के थ्रू क्रेडिट कार्ड का बिल पे करता है तो उसको कुछ नहीं मिलता है, लेकिन अगर वही सेम चीज वो CRED ऐप के थ्रू करता है तो उसको बहुत सारे रिवॉर्ड्स मिलते हैं, बहुत सारे कैशबैक्स मिलते हैं। तो इससे होता क्या है, बेसिकली CRED के जितने भी यूजर्स हैं अब वो स्टेबल है फॉर द लाइफ टाइम जब तक कि वो ऑफर्स उनको मिल रहे हैं। ऑलराइट, सो जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है content marketing, viral marketing and TV ads. So first है कंटेंट मार्केटिंग, जिसमें जो चीजें इंक्लूड है वो है blog post and YouTube videos. So CRED के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जनरल फाइनेंस से रिलेटेड, क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड बहुत सारे ब्लॉग पोस्ट मिल जाएंगे। एंड इसके अलावा यूट्यूब पे इनका एक सीरीज भी है जिसका नाम है ऑन दी मनी सीरीज, जिसमें ये बताते हैं कि आईपीएल किस तरीके से पैसे कमाता है। सो बेसिकली ये अपने यूजर को एक फाइनेंस से रिलेटेड नॉलेज दे रहे हैं, फाइनेंस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं और आज की डेट में फाइनेंस से रिलेटेड कोई भी नॉलेज या कोई भी इंफॉर्मेशन बहुत यूजफुल है। लेकिन ये भी CRED के एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी का ही पार्ट है जिससे उनका यूजर बेस बढ़े।
ऑलराइट, सो नेक्स्ट है वायरल मार्केटिंग। आप लोगों ने एक ऐड देखा होगा जिसका नाम था indiranagar ka gunda एड। जब ये ऐड आया था तो ये सारे सोशल मीडिया पे ट्रेंडिंग पे था और इस ऐड का जो पॉइंट था वो ये था कि ये साउंड कितना रिडिकुलस करता है कि कोई क्रेडिट कार्ड का बिल पे करके रिवॉर्ड्स जीत रहा है। सो बेसिकली ये भी क्रेड के मार्केटिंग स्ट्रेटेजी का ही पार्ट था, क्योंकि ये ऐड बहुत ज्यादा वायरल हुआ, इसके वजह से क्रेड को बहुत सारे नए यूजर्स मिले। ऑलराइट, सो नेक्स्ट है टीवी एड्स। तो ये तो हम सब जानते हैं कि आज की डेट में अगर आपको अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग करनी है या अपने कंपनी की मार्केटिंग करनी है तो social media is one of the best platform. लेकिन इसके अलावा टीवी एड्स भी उतना ही बड़ा रोल प्ले करता है। एंड क्रेड ने यहाँ पे भी थोड़ी सी स्मार्टनेस दिखाई कि क्रेड ने नाइंटीज़ के जो फेमस पर्सनालिटीज हैं उनके साथ इंडोर्समेंट्स करके ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स को अट्रैक्ट किया। ऑलराइट, सो जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है ब्रांड्स एंड कोलैबोरेशन। आज की डेट में जितने भी बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं वो अपने प्रोडक्ट की जो प्रमोशन है वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट के थ्रू करते हैं और क्रेड ने उन्हीं ब्रांड्स के साथ कोलैबोरेशन करके अपने ब्रांड को प्रमोट करवाया, जिससे क्रेड को एक स्ट्रॉन्ग ब्रांड विजिबिलिटी मिली और ज्यादा से ज्यादा यूजर्स क्रेड की ओर अट्रैक्ट हुए। ऑलराइट, सो ये तो रही क्रेड की मार्केटिंग स्ट्रेटजी के बारे में। अब बात करते हैं कि क्रेड पैसे कैसे कमाता है और हम क्रेड के दो इनकम सोर्स के बारे में बात करेंगे। फर्स्ट है लिस्टिंग फीस। ये जितने भी बिजनेसेस क्रेड के ऊपर अपने प्रोडक्ट्स एंड ऑफर्स प्रोवाइड करवाते हैं, क्रेड उनसे पैसे लेता है उनकी विजिबिलिटी के लिए। लाइक ये जितने भी ऑफर्स है, fashion retailers, Amazon gift cards और भी बहुत सारे ऑफर्स हैं, और ये जितने भी ऑफर्स हैं यूजर्स को अट्रैक्ट करने के लिए, जब भी कोई यूजर क्रेड ऐप पे क्रेड कॉइन्स को रिडीम करता है इन ऑफर्स को लेने के लिए, ये बिजनेसेस क्रेड को पैसे पे करती है। ऑलराइट, सो अब बात करते हैं सेकंड इनकम सोर्स के बारे में। सो बेसिकली क्रेड जो है आपका फाइनेंशियल डाटा कलेक्ट करती है ताकि फ्यूचर में आप जब भी कोई बिल पे करो तो क्रेड आपको अच्छे ऑफर्स प्रोवाइड कर पाए। और ये बैंक्स और ये क्रेडिट कार्ड कंपनीज हमेशा एक रिलायबल कस्टमर ढूंढती है और CRED इन क्रेडिट कार्ड कंपनीज को, इन बैंक्स को ये डाटा देती है, जिसके बदले में ये जो क्रेडिट कार्ड कंपनीज, ये बैंक्स जो है क्रेड को पैसे पे करते हैं। ऑलराइट, सो ये थी क्रेड की एक छोटी सी स्टोरी। एंड इवेंचुअली मैं इस स्टार्टअप के ऊपर और इसके फाउंडर के ऊपर सिर्फ एक ही बात बोलना चाहूंगा कि आई थिंक हमको बहुत प्राउड फील करना चाहिए कि kunal shah जैसे बिजनेसमैन हमारे पास है एंड हमें इन स्टार्टअप से बहुत कुछ सीखना चाहिए। इनफैक्ट जब मैं भी रिसर्च कर रहा था इस स्टार्टअप के ऊपर, मैं बहुत ज़्यादा एंगेज कर गया। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, मैं मिस्टर kunal shah के जो पॉडकास्ट है वो बहुत टाइम से देखता आ रहा हूँ एंड अभी भी देखता हूँ। And I feel one thing, he is an amazing human being with a great sense of innovation. All right, on this note, thank you so much for watching this video. I hope you like this video. Make sure you subscribe to this channel, hit the like button and please let me know in comments what do you think about this video. And मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then.